मेरा नाम है संचेत और इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि फ्लिप कार्ट पे एक प्रोड़क्ट की लिस्टिंग कैसे की जाए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसा कि आप लोग यहां देख सकते हैं कि मैं फ्लिप कार्ट के डैश्बॉट पे लॉग दिन हूँ तो लिस्टिंग करने के लिए सबसे पहली चीज हमें क्या करनी होगी कि हमें यहां लिस्टिंग्स टैब पे जाके एड न्यू लिस्टिंग्स का उप्शिन चूज करन देखे आप की पर चूप्शे मेरे लिस्टिंग्स पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर प्रडॉक्ट के एसाब सेबसे उन जाएंगी आपका प्रडॉक्त जो है वह जो भी कैटेगुरी में पढ़ता है यह जो भी कैटेग्री का प्रड़क्ट है उससाब से आप यहां पर उस category को choose कर लीजिए, for example, मैं आपको यहां पर एक wallet की listing करके explain करूँगा कि कैसे flip card पर listing की जाए तो wallet की जो category है वो है leather and travel products उसके बाद मैं जाओंगा bag and fashion accessories में उसके बाद यह देखिए wallet card wallets को मैं select करता हूँ, तो मुझे यहां पर बहुत सारे wallet के types मिल जाएंगे, तो आप जैसे कि यहां देख सकते हैं, wallet card wallets में card holder document holder money clip wallet और एक risk wallet list करना allowed है और एक casual clutch, formal, party और sports wallet allowed नहीं है यहां पर हमें select brand का option मिलेगा, हम उस पर click कर देंगे तो उसके बाद जो भी आपके product का brand name होगा वो यहां पर आप type कर देंगे और check brand पर click करेंगे तो आपको पता चीज़ जाएगा कि आपको जो भी brand है product का वो आप उस brand के अपना product list कर सकते भी हैं या नहीं कर सकते हैं तो anyway मैंने बहुत सारे products जो हैं वो इन चार brands के अंदर अंदर list किये हुए हैं तो इस बार भी मैं ये forever young पर choose click कर लूँगा जब आप बहुत सारे products list कर लेंगे तो आपको भी आपके brands जो हैं वो mention मिलेंगे अपने नहे जो भी products होंगे वो create new listings पर click करके यहां पर list कर सकेंगे create new listings क्लिक करने के बाद में information डालनी होगी अपने product की और product photos से लेकर price, stock, shipping information से लेकर product description तक आपको सब कुछ mention करना होगा तो चलिए यहां पर product photos पर click करते हैं upload करते हैं photos तो product की जो photos होंगी वो भी आपको अलग-अलग angles से खीचनी होंगी और यहां पर आपको जैसे माल लीजे front view, inner view, back view के angle से ली गई photos तो कम से कम आपको upload करनी होगी ताकि आपका जो product है वो customer को अलग-अलग angles से दिख जाए और उसको और असानी हो आपका product purchase करने में तो चलिए यहां पर photos upload कर देते हैं तो front view में front एंगल से ली गई photos यहां पर हम upload करेंगे उसके बाद second जो एंगल है वो inner view का एंगल है तो inner view में हमार पास है यह वाली photo तो फिलाल हम front view और inner view की photos upload हमने कर दी है और यहां पर हम save का option क्लिक कर देंगे उसके बाद हम चलते हैं यहां पर price stock और shipping information में और उसके regarding information जो भी आपके product की होगी आपको यहां पर upload कर देंगे तो पहला option यहां देखिए आपको मिलेगा seller SKUID तो seller SKUID का जो concept होता वो यह होता है कि आपको आपको SKUID होता है आपको product का वो हर एक product का unique ID create करते हैं जो कि हर एक product के लिए अलग होता है और यहां पर हम example के लिए कर देंगे क्रिएट वालेट 01 उसके बाद देखिए स्टेटस डीटेल्स में लिस्टिंग स्टेटस में हम डाल देंगे active उसके बाद प्राइस डीटेल्स में आपको MRP और आपका selling price आपको यहां पर mention करना होगा MR3 example के तौर पर हम डाल देते हैं और selling price हम डाल देते हैं मैं 750 इसलिए डाल रहा हूं क्योंकि आपका जो selling price होगा वो MRP से कम होना चाहिए उसके बाद आप नीचे आ जाते हैं inventory details में inventory details में देखिए यहां पर आपको fulfillment by column में आपको seller डाल देना है procurement type में आपको in stock mention करना है procurement SLA procurement SLA होता है इसका मतलब होता है कि कितने दिनों में आप अपना product जो है वो ship कर पाएंगे ready करके customer का order आने पर तो यह आपको एक से दो दिनों के अंदर ship करना होता है उसके बाद आपका अगर आप उससे late करते हैं तो आपको एक penalty लग जाती है तो यहां maximum में डाल देता हूं two days उसके बाद देखिए stock में आपको यह डालना होगा कि आपके particular product की जो आप list कर रहे हैं उसकी quantity कितनी है आपके पास example के तौर पर में डाल देता हूं 10 shipping provider में में डाल देता हूं flip card और अगर आप अपना product जो हो खुच ship कर रहे हैं तो यहां पर आप seller option mention करेंगे उस case में जब भी आपको order आएगा तो flip card की तरफ से आपको कोई shipping service लेने नहीं आएगी आपको खुद ही जाके अपना product जो है वो submit करना मलब ship करना होगा तो यहां पर मैं seller choose कर लेता हूं अब यहां देखिए आपको delivery charge में local delivery zonal और national level पे delivery charge जो है वो आपको charge करना होगा तो उसके इसाप से में डाल देता हूं 25 45 65 flip card plus में में डाल देता हूं non plus listing hsn code में देखिए hsn code होता है जो भी आपका product के साब से relevant hsn code होगा gst tax rate के इसाप से वो आप यहां mention कर देंगे तो मेरा है इसमें wallet के लिए 18% के tax rate में यह जो है 42023120 यह मैं यहां पर choose कर देता हूं उसके बाद tax code में gst underscore 18 उसके बाद country of origin में इंडिया डालके यहां पर select कर देता हूं और save का option में click कर दूँगा तो यह तो हुई आपकी pricing stock और shipping की information उसके बाद आ जाते हैं आपकी product description description में सबसे पहले जी आपको model name फिल करना होगा जो कि आपका product का जो visual description है वह आप डाल सकते हैं example के लिए तो मैं यह डाल देता हूं wallet for women green type में डाल देता हूं wallet style code जो है अगेन आपको खुदी create करना होगा और वह आपके हर product के लिए unique style code होगा एक यहां पर example के लिए create कर देता हूं wallet 100 brand color में आप अपने product का color डाल देंगे color में भी आपने product का ही color डालेंगे most likely उसके बाद अपना material से चेक कर देंगे जिस भी material से आपका product बनाएं और वह किन लोगों के किन उसके लिए ideal है कि जो भी आपके target customers है वह men हो सकते हैं women हो सकते हैं boys हो सकते हैं girls हो सकते हैं number of cards dot to width में example के लिए डाल देता हूँ height example के लिए डाल देता हूँ 5 और pack of का मतलब होता है कि आप अगर अपना product जो हूँ combo में ship करेंगे तो जाहिर सी बात है कि combo दो हो या in products का हो सकता है तो यहां पर अगर आप दो तीन products एक साथ ship कर रहे हैं तो आप यहां 2 और 3 डालेंगे मैं क्योंकि single product की ship करूँगा तो मैं यह 1 डाल देता हूँ कि बाद मैं यहां पर select कर लूँगा save का option तो यह सारी information डालने के बाद product की photos डालने के बाद price, stock, shipping information डालने के बाद product description डालने के बाद आपको यहां पर नीचे देखे send to QC का एक option available हो जाएगा जब सारी information आप सही तरीके से डाल देंगे बिना किसी error के तो आप यह send to QC पर click करेंगे तो यहां आपकी listing step पर वो information जो है वो product की listing यहां पर visible हो जाएगी और यहां देखे status में QC in progress दिखाई देगा आपको तो जब आपका जो status है यह approve हो जाएगा तो इसका मतलब यह होगा कि आपकी जो listing है वो flip card की website पर live हो जाएगी और जो customers है वो आपका product order कर सकेंगे तो इसी के साथ मैं यहां आपना video खतम करता हूँ और और भी बहुत सारे videos e-commerce related मैं लातार होँगा और इस video के regarding अगर आपको कोई भी अगर आपको doubts थे questions थे तो आपके वो doubts comment section में आप लिख सकते हैं तो मैं आपका जल्दी से जल्द doubt clear करने की कोशिश करूँगा तब तक के लिए और e-commerce videos के लिए देखते रहे है यही channel और subscribe करना ना भूलिए Thank you झालिए